प्रिय भावी शिक्षकों और शिक्षिकाओं, एक बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है जो इंटरव्यूअर आपसे हंड्रेड परसेंट ये मान के चलिए कि वो सवाल आपसे पुटअप किया जाएगा। यहाँ पर जब हम बात करते हैं आपने बीटीसी या बीएड क्यों किया, ठीक है, हो सकता है आप बी टेक किए हुए हों, आप बीकॉम किए हुए हों, आपने बीए किया हुआ, तो आपसे पूछेंगे कि आप भाई इस और एरिया में क्यों नहीं गए, आपने BTC/बीएड क्यों किया। ये सवाल सभी से बन सकता है, ठीक है। आपका फील्ड अलग रहा हो, टेक्निकल फील्ड रहा हो या फिर नॉर्मल कोई फील्ड रहा हो, लेकिन अगर ये सवाल आपसे पूछा जाता है तो देखिए जवाब सभी का, सभी को आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, है ना। पिताजी ने बोला, मम्मी ने कहा, है नहीं, मम्मी पापा ने बोला कि बीटीसी कर लो, इसमें नौकरी बड़ी आसानी से लग जाती है और इसीलिए मैंने बीटीसी कर लिया, ठीक है। दूसरी चीज़, भाई हमारे चाचा जी, हमारे जानने वाले भैया थे, है ना, वो क्या कर रहे थे, वो मास्टर थे ऐसे में, और उन्होंने कहा कि मास्टर में जो है इतना काम नहीं कर, मास्टरी में इतना काम नहीं करना पड़ता और आराम से आइए, कुर्सी तोड़िए, पैसा लीजिए, है ना, और इसीलिए हमने बीटीसी या बीएड कर लिया। सेम चीज़ें जब आप बीटेक के लिए जाते हो तो इंटरव्यू में पूछी जाती है आपने बीटेक क्यों किया, तो आप कहते हो पिताजी ने कहा, हमारे बड़े भाई कर रहे थे तो हमने कर लिया, पिताजी ने कहा तो हमने कर लिया, है ना, कि बड़ा स्कोप है इसीलिए बीटेक कर लिया है। आज भी ढूंढ रही हैं उसको निगाहें जिसने कहा था बीटेक कर लो, या अभी बच्चे ये भी कह रहे हैं कि उसको निगाहें अभी भी ढूंढ रही हैं जो बी टी सी या बीएड बोला था, प्राइमरी में भर्ती आई नहीं। तो दोस्त एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा, जब हम बात करते हैं KVS इंटरव्यू को लेकर के, अभी भर्ती आपकी तीन चार साल बाद आपको देखने को मिली अट्ठारह के बाद, ठीक है। एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि BTC/बीएड क्यों किया, जो सवाल के आंसर अभी मैं बोल रहा था ना, भैया भाभी बोले, माता पिताजी बोले, चाचा ताऊ थे, उन्होंने कहा, तो उनका फिर आंसर यही होगा। अगर आप ये जवाब देते हैं तो उनका जवाब यही होगा, उनका रिप्लाई में आंसर क्या होगा ऐसे में, या रिप्लाई में वो क्या बोलेंगे, कहेंगे आपसे कि ठीक है, तो जब उन्होंने कहा तो उनको ही नौकरी करने दो, आप यहाँ पर क्यों हो, किस लिए हो, ठीक है। आपको तो, आपका तो कोई रुचि है ही नहीं, आपका तो इंटरेस्ट है ही नहीं इसमें जो है, तो उनका इंटरेस्ट था उन्हीं को आने दो, वही पढ़ा देंगे फिर। ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। कभी भी ये चीज़ ध्यान रखें, अपने माता पिता पर उन चीज़ों को मत डालें, ठीक है, कि नहीं उनका वो था और फिर उसके बाद जो है हम चले आए यहाँ पर ये करने। ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा। जैसे मैं आपको बता दूं कि कुछ क्या था, अभी जैसे एक, एक लड़की से हमारी कल बात हो रही थी, तो उसने बोला कि भाई ठीक है, वो एनसीसी वाली बात कि एनसीसी के बाद आप जो है यहाँ पर कैसे एनसीसी में आप उधर से क्यों उधर नहीं गई, या जो भी है डिफेंस में क्यों नहीं गई, है ना। तो उसमें उसका जो जवाब था मैं आपको बता दूँ, लंबा सा जवाब सोच के रखा था। उसमें उसने ये बोला कि सर वो पुलमा पुलवामा का अटैक हुआ था और उसमें जो है ऐसे ऐसे हमारे शहीद हो गए, मतलब सैनिकों की अगर हम बात करते हैं, और ऐसे में चूँकि हम सिंगल गर्ल चाइल्ड हैं और इकलौती संतान है, ऐसे में तो हमारे माता पिता डर गए और उन्होंने ये कहा कि देखो ऐसा है कि आपको वहाँ हम जाने नहीं देंगे और फिर हम जो है इधर की तरफ हम चले आए। तो ये सबसे गलत जवाब होगा। बात समझ में आ रही है? कभी भी देश की बात आए, उसकी बात आए तो सिंगल गर्ल चाइल्ड और ये वो कोई मायने नहीं रखता। न जाने कितने नौजवान जो है वो सीमा पर ऐसे ही डटे हुए हैं और हमारे लिए, हमारी सुरक्षा के लिए अपनी जान जो है वो न्यौछावर कर देते हैं। इन सब चीज़ों को आपको कहीं भी मेंशन नहीं करना है, वो सबसे गलत जवाब था। अभी कल की मैं बात बता रहा हूँ, ठीक है। तो इंटरव्यू टिप्स में यही सारी चीज़ें हैं जो हम आपको कहीं ना कहीं बताते रहते हैं। एक कोर्स भी हमारा आया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप चेक करेंगे तो आपको वहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। 20 मार्च से उसके बाद हम तैयारी शुरू करवा देंगे आपकी। तो अब जब ये बात आती है तो सिंपल सा है कि सर जवाब क्या होगा, तो मेरा इंटरेस्ट था, ये आपकी रुचि है, ये आपका रुझान है, ये आपका झुकाव है बच्चों के प्रति, आपको अच्छा लगता है ये करना और that's why you are here, ठीक है। आपको अच्छा लगता है तभी आप वहाँ पे हो, ये बात बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। बस बाकी चीज़ों को आप कभी इंक्लूड नहीं करिएगा, वो बहुत गलत इम्पैक्ट डालेगा। यही सब जो आपका, जो मैंने अभी लास्ट में बोला, ये सबसे शानदार जवाब होगा। कोई और सवाल है, कोई और आपकी समस्या है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।